साइक्लोन ने भारत के तटिये छेत्र को विशेश करके पूर्विक छेत्र को प्रभावित किया और उसमें भी सबसे ज़्यादा दूस्परणाम पश्चिम बंगाल के हमारे भाईयों भानों को पश्चिम बंगाल के नागरीकों को यहां के संपति को बहुत हानी पहुँचाई साइक्लोन की संभावनाओं से लेकर के लगाता मैं इससे संबन्दी सभी लोगों से संपर्ग में था 12 सरकार भी सतत राज्य सरकार के संपर्ग में थी साइक्लोन का नुक्सान कम से कम हो इसके लिए जो भी आवश्यक कदम उठाने चाहिए उसके लिए राज्य सरकार और केंद्र सरकार ने मिल करके बर्सक प्रयास किया लेकिन उसके बाउत उत्पी करीब करीब 80 लोगों के जीवन हम नहीं बचा पाए इसका हम सब को दूख है जिन परिवारों ने अपना स्वजन खोया है उनके प्रती केंद्र सरकार, राज्य सरकार और हम सब की समवेदनाय है और इस संकट की घड़ी में हम उनके साथ है संपत्ति का भी नुक्सान काफी होता है चाहे अग्रिकल्चर हो चाहे पावर सेक्टर हो चाहे टॉली कॉम्मिनिकेशन हो चाहे घरों का उजड़ जाना हो अनेक प्रकार का चाहे वह इंफासेक्टर का हो चाहे व्यापार जगत से लोग के जुड़े हुए हो चाहे खेतिक चत्र से जुड़े हुए हर किसे को नुक्षान होता है आज मैंने हवाई निरिक्षन करके बारीकी से इस प्रभावग्रस विस्तार को मुख्यमंत्री जी के साथ गवर्नर स्री के साथ दोरा करके उसको देखा है अभी राज्यसरकार ने और मुख्यमंत्री जी ने विस्तार से मेरे सामने जो भी प्रांथमी काकलन है उसका व्योरा दिया है हमने ताइक किया है कि हो सके उतना जल्द डिटेल में सर्वे हो क्रिशी का हो पावर सेक्टर का हो गली कम्मिनिकेशन का हो घरों की जोस्ति है इन्फा सेक्टर की जोस्ति है केंद्र सरकार की तरफ से भी ततकाल एक टीम आएगी और वो टीम इन सभी छेत्रों में सर्वे करेगी और हम मिल करके रियेवरिटेशन हो restoration हो reconstruction हो उसकी व्यापक योजना बना करके बंगाल की इस दुख की घड़ीव है हम पूरा-पूरा साथ देंगे सहयोग देंगे और बंगाल जद से जल्ग खड़ा हो जाए बंगाल जब से जल्ग तेजगती से आगे बढ़े इसके लिए भारत सरकार कंदे से कंदा मिला करके काम करेगी और जो भी आवश्रक्ता होगी उन आवश्रक्ताओं को पूर्ण करने के लिए भारत सरकार के जो भी निती नियम है उसका पूरी तरह उप्योग करते हुए पच्चिम मंगाल के मदद में हम खड़े रहेंगे अभी तत्काल जो इस संकट की घड़ी में राज्य सरकार को कठेना ही नहो इसके लिए एक एडवांस आसिस्टंस के रूप में एक हजार करोड रुपिया बारत सरकार के तरब से ववस्ता की जाएगी साथ साथ जिन परिवारों ने अपने स्वेजन खोये हैं उन परिवारों को प्रधानमंत्री राहत कोच से दो लाग रुपिया और जिन लोगों को इंजरी भी हैं उनको पचास जाए रुपिया तक की साहईता देने का भी हम प्रधानमंत्री राहत कोच से करेंगे पूरी दुनिया एक संकट से जूज रही है भारत भी लगाता कोरोना वाइरस के खिलाब लड़ाई लड़ रहा है कोरोना वाइरस की लड़ाई में जीतने का मंत्र और साइकलोन में जीतने का मंत्र दोनों पुरी तरह एक दूसरे के अपोजीट है कोरोना वाइरस से लड़ने का मंत्र है जो जहां है वही रहे जरुरत नहीं हो तब तक घर से बाहर न निकले और जहां भी जाए दूर गज की दूरी बनाए रखे लेकिन साइक्लोन का मंत्र है कि साइक्लोन आ रहा है जल्दी से जल्दी सुरक्षी स्थल पर अब सिफ्ट कर जाईए वहाँ पर पहुंचने का प्रयास कीजिए अपना घर खाली कीजिए यानि दोनों अलग अलग प्रकार की लड़ाईयां एक साथ पस्चिम मंगाल को लड़ पड़ी है लेकिन उसके बावजुद भी ममता जी के नेत्रुत में राजय सरकार ने बर्सक प्रयास किया है भारत सरकार ने भी लगातार उनके साथ रह करके इस संकड की घड़ी में जो भी आवशक जो एडवांस पर करने योग्य था जो उसी जमय करने का योग्य था और जो आगे दिनों के करने की आवशक्ता है उसको भी तुरा करने का हम प्रयास करेंगे आज समगर देश को जिन के लिए गवरव है ऐसे राजा राम मोहन राई जी की जन्व जैन्ती और उस समय मेरा पश्चिम मंगाल की इस पवित्र धर्ति पर होना मेरे मन को छूने वाली बात होती हैं लेकिन संकट की घड़ी से हम जूज रहे हैं तब मैं तो इतना ही कहूंगा कि राजा राम मोहन राई जी हम सब को आशिरवात दें ताकि समायनुकुल समाज परिवर्तन के जो उनके सपने थे उनको पूरा करने के लिए हम मिल बैट करके मिल जुल करके एक भावी पीडी के निर्मान के लिए समाज शुधार के अपने कामों को निरंतर जारी रखेंगे और वही राजा राम मोहन राई जी को उत्तम स्रद्धानली होगी मैं मेरे परसिम मंगाल के सभी भाईयों बेनों को भी स्वाच दिलाता हूं कि संकट की घड़ी मैं पूरा द भी खड़ी के समाज आप सबसे मिलने आया हूं लेकिन को कोरोना वाइरस के कारण सब नागरिकों से तो नहीं मिल पार रहा हूं मन में एक कसक तो रह जाएगी यहां से मैं आज उडिशागी और जाओंगा और वहां भी हवाईनी विक्षान करूंगा वहां के माने मुख्यमित्रीजी से वहां के सरकार से बाद देत करूंगा मैं फिर एक बार पश्चिम मंगाल की इस दुख की घड़ी में मैं आपके साथ हूँ जल्द से जल्द आप इस संकर से भार रिख ले इसके लिए मैं पूरी तरह आपके साथ रहूँगा बहुत बहुत धन्यवाद